तो आज मैंने पास है नम्बर येट अन्व यहां पे पर डिखने है और तो इट मुझेगे वो देखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Yes, हमरे पास आज 8 oranges है तो अब हम लोग 8 नमबर लिखते हैं पहले हम क्या करेंगे? पहले हम ऐसे S बनाएंगे बनाएंगे, बनाएंगे बनाएंगे, अब तो ये बन गया हमारा नमबर 8 नमबर 8, अगें पहले हम ऐसे 8 नमबर ऐसे बनाएंगे और फिर बिलकुल भी वेट नहीं कहलेंगे और एसे S नम 8, ओके? नमबर 8 नमबर 8 नमबर 8 इसे ओके? हमें 8 नमबर ऐसे, ऐसे नहीं लिखना है ओके? अब एसे नमबर ऐसे नहीं लिखना है चुराओगे नमबर 8 अमनों एसे नमबर बोलते चाहेंगे और लिखते चाहेंगे एसे नमबर एसे नमबर ओके? यह हो गया हमारा नमबर 8 अब हम यहाँ पर एक एक्टिविटी है वह करेंगे ओके? तो यहाँ पर है आप्टर नमबर कौनसा नमबर रहेगे? आप्टर नमबर बदब 1 के बाद कौनसा नमबर आता है? 1 के बादा है 2 तो हम यहाँ लिखेंगे Number 2 Okay 2 के बाद के आता है Number 3 तो हम यह लिखेंगे Number 3 4 के बाद के आता है Number 5 5 के बाद के आता है Yes 6 ऐसे ही हमें After Number कर देंगे After 6 7 7 के बाद आता है Number 1 Yes तो यह हो गया हमारी एक्टिविटी Now we will write in our note book and textbook हमारी textbook है तो सबसे पहले हम 8 number में Color करेंगे तो यह हो गया हमारा 8 number में Color अब यहाँ पे पैंग्विंग्स हैं तो यह हमें पहले काउंट करने हैं कितने पैंग्विंग है? 1 2 3 4 5 6 7 8 यहाँ यहाँ पे 8 पैंग्विंग्स हैं अब हम यहाँ पे 8 number को ट्रेस करेंगे तो यहाँ टॉप से स्टार्ट करेंगे यहाँ पे S बनाएंगे और फिर इसको S से उपड़ ले कर जाएंगे तो यहाँ पे मैंने 8 number का ट्रेसिंग कर दिया है अब हम नीचे यहाँ पे जो dot दिया है वहाँ पे लिखेंगे dot से स्टार्ट करेंगे फिर वापस dot पे लिख करेंगे तो यह बन गया हमारा number 8 8 number 8 number 8 number तो आपको यह ऐसे finish करना है यह हमारी notebook यहाँ पे मैंने object draw किया है तो वो भी हमें पहले count करने है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यहाँ पे हमारे पास कितने object हैं 8 object है अब हम यहाँ पे लिखेंगे number 8 number 8 number 8 तो यह हमारा classwork है और यह हमारा homework है तो दो लपेच आपको finish करने है Thank you